Hello and welcome to my channel. मैं हूं अंकिता और स्वागत है आपका Cook With Ankita में। आज मैं आपके साथ shahi matar paneer ki recipe शेयर करने वाली हूं। जैसा हम शादियों में खाते हैं ना, बिल्कुल वैसे ही। आप इसका टेक्सचर देख सकते हैं कितनी ज़्यादा क्रीमी, रिच और एकदम थिक इसकी ग्रेवी रहती है, इसीलिए थोड़ी खाने में हैवी भी होती है। आज इसी को हम बनाने वाले हैं, लेकिन उससे पहले अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं तो इसे सब्सक्राइब ज़रूर कर लें और बेल आइकन हिट करना बिल्कुल मत भूलिएगा। चलिए फिर स्टार्ट करते हैं। तो इसको बनाने के लिए हमें चाहिए 12 से 13 हम यहाँ पे कैश्यूज़ ले ले रहे हैं। साथ में हम ले लेंगे 1 टेबलस्पून Melon seeds, जिसे खरबूजे के बीज भी कहा जाता है, और इसे हल्के गुनगुने पानी में हम डाल देंगे सोक होने के लिए 20 से 30 मिनट के लिए। दो मीडियम साइज़ Onion लेंगे, 3 मीडियम साइज़ Tomato, दो Green chilli and one and half tablespoon हम यहाँ पे Ginger garlic paste ले लेंगे। Onion को फाइनली चॉप कर लिया है मैंने चॉपर की हेल्प से। Tomato की यहाँ पे प्यूरी रेडी कर ली है, ग्रीन चिलीज़ को स्लिट कर लिया है और जो Melon seeds और कैश्यू सोक करके रखे थे हमने उसका भी पेस्ट रेडी कर लिया है। 200 ग्राम मैंने यहाँ पे Paneer लिया है और उसको इस तरीके से बड़े-बड़े चंक्स में कट कर लिया है। साथ में हम ले रहे हैं 1 कप मटर। मटर मैंने फ्रेश ली थी और इसको बॉईल कर लिया था। आप बिना बॉईल करे हुए भी फ्रेश मटर यूज़ कर सकते हैं। सबसे पहले एक पैन हम गरम कर रहे हैं और इसमें हम ऐड कर देंगे 2 टेबलस्पून Oil. Oil गरम हो जाने के बाद सबसे पहले हम इसमें ऐड करेंगे 2 Bay leaf, 1 Cinnamon stick, 2 साबुत लाल मिर्च ऐड कर रहे हैं, एक बड़ी इलायची या फिर आप 2 छोटी इलायची भी ऐड कर सकते हैं, 3 से 4 हम इसमें Laung ऐड करेंगे, 1 टीस्पून जीरा और इन सबको अच्छे से सौते कर लेंगे। अब हम इसमें ऐड कर देंगे फाइनली चॉप किए हुए Onion और इसको भी हमें हल्का गोल्डन ब्राउन होने तक फ्राई करना है। अब यहाँ पे हम Onion जो है उसको अच्छे से ब्राउन करेंगे, टोमेटोज़ को अलग कुक करेंगे और साथ में जो हमने कैश्यू का पेस्ट बनाया उसको अलग करेंगे, क्योंकि इन सभी का कुकिंग टाइम जो है वो डिफरेंट होता है, इसलिए। तो यहाँ पे मैंने अभी थोड़ा सा ब्राउन होना शुरू हुआ था Onion, मैंने यहाँ पे Ginger garlic paste ऐड कर दिया है। अब आप देख सकते हैं एकदम अच्छे से ब्राउन हो चुका है, बस इस स्टेज तक हमें लाना है। अब हम इसमें ऐड कर देंगे Tomato प्यूरी और इसको भी हम अच्छे से कुक करेंगे, लेकिन इसके साथ ही हम इसमें कुछ स्पाइसेस भी ऐड कर देंगे। अब जैसे कि मैंने आपको बताया जो कुकिंग टाइम है थोड़ा डिफरेंट है, इसलिए हम टोमेटोज़ को पहले कुक कर लेंगे। यहाँ पे Salt आप अपने टेस्ट के अनुसार इसमें ऐड कर देंगे। हाफ टी स्पून हम इसमें डाल रहे हैं Haldi powder, 2 teaspoon red chilli powder, ये कश्मीरी लाल मिर्च मैं इसमें ऐड कर रही हूँ, 2 टीस्पून धनिया पाउडर, एंड 1 टीस्पून हम इसमें डालेंगे भुना हुआ जीरे का पाउडर। और इन सब मसालों को और Tomato प्यूरी को हमें अच्छे से कुक करना है। जब ये कुक हो जाएंगे उसके बाद हम इसमें ऐड करेंगे हमारा कैश्यू पेस्ट, because उसको ज़्यादा कुक करने की ज़रूरत नहीं होती है, इसलिए हमेशा टोमेटोज़ को पहले कुक होने के बाद ही उसे ऐड किया जाता है। यहाँ पे मैंने इसे ढक करके पकाया है, बीच-बीच में आपको स्टर करते रहना है। अब मसाला जो है भुन चुका है, लेकिन अभी हम इसे थोड़ा और भूनेंगे। तो अब हम इसे इस तरह से ओपन रख कर ही चलाते हुए हम इसे भूनेंगे। तो जितना भी टोटल है ना वो रिड्यूस होके हाफ हो जाना चाहिए, इतना आपको इसको भूनना है। तो यहाँ पे अब आप देख सकते हैं एकदम आधा रह गया है ये और एकदम ड्राई सा भी हो गया है। तो अब हम इसमें ऐड कर दे रहे हैं कैश्यू पेस्ट और साथ में थोड़ा सा पानी डाल के मैंने मिक्सचर में ये पानी इसमें ऐड किया है, because जो मसाला है काफ़ी थिक हो चुका है। तो अब कैश्यू पेस्ट जो है उसको ज़्यादा कुक करने की ज़रूरत नहीं होती, बस एक मिनट हम इसे अच्छे से मिक्स कर लेंगे। इसमें सब कुछ मिक्स हो चुका है। तो अब मैं यहाँ पे डाल रही हूँ 2 टेबलस्पून फ्रेश घर की निकली हुई Malai. आप चाहें तो फ्रेश क्रीम भी यूज़ कर सकते हैं, दोनों में से आप कुछ भी यूज़ कर सकते हैं। तो इसको भी हम अच्छे से मिक्स कर लेंगे, 1 से 2 मिनट अच्छे से इसको चलाएंगे इसी में। तो मसाला जो है वो हमारा एकदम रेडी हो चुका है, एकदम भुन करके तैयार है। आप चाहें तो इसको स्टोर करके भी रख सकते हैं। इसमें हम ऐड कर दे रहे हैं हमारी मटर। मटर जैसा कि मैंने आपको बताया मैंने ऑलरेडी बॉईल की हुई है। आप चाहें तो फ्रेश मटर भी डाल सकते हैं। फ्रेश मटर डाल रहे हैं तो थोड़ा देर आप इसे भूनें और थोड़ा सा कुकिंग टाइम जो है जब आप पानी ऐड करते हैं थोड़ी देर ज़्यादा पकाएं। तो यहाँ पे मैंने इसको 1 से 2 मिनट ऐसे ही भून लिया है। इसके बाद मैं इसमें ऐड कर रही हूँ गर्म पानी। तो मैंने करीबन 1 से 1.5 ग्लास पानी इसके अंदर ऐड किया है। जो कंसिस्टेंसी है वो आप अपने अकॉर्डिंग इसको एडजस्ट कर सकते हैं। तो इन सब चीज़ों को हम अच्छे से मिक्स कर लेंगे, अच्छे से मिक्स हो जाए सब कुछ। इसके बाद हम इसमें ऐड कर दे रहे हैं 2 ग्रीन चिलीज़। चिलीज़ आप अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग बढ़ा या घटा सकते हैं। सब कुछ मिक्स हो जाने के बाद मैं यहाँ पर लिड लगा के इसको कुक होने के लिए करीबन 3 से 4 minute medium to low flame पे छोड़ रही हूँ। अब आप देख सकते हैं इसमें से ऑयल जो है वो सेपरेट होना शुरू हो गया है, काफ़ी थिक होती जा रही है हमारी ग्रेवी। तो इसको अच्छे से मिक्स कर लेंगे और अब मैं इसके अंदर ऐड कर दे रही हूँ Paneer. तो Paneer जो है वो डालने के बाद आपको ज़्यादा देर तक ग्रेवी को कुक नहीं करना है, अदरवाइज़ Paneer जो है बहुत हार्ड सा हो जाता है। तो पहले ग्रेवी को थोड़ा सा थिक होने दें, उसके बाद ही Paneer को ऐड करें। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं मैंने Paneer ऐड कर दिया है और इसको अब मैं लिड लगा के लो फ्लेम पे 3 से 4 मिनट और कुक होने दूँगी। 3 से 4 मिनट हो चुके हैं और देखिए कितना बढ़िया इसका ऑयल सेपरेट हुआ है। तो यहाँ पे कुछ मसाले ऐड कर देते हैं। हाफ टी स्पून Garam masala, 1 टेबल स्पून मैंने इसमें रोस्ट की हुई Kasuri methi ऐड कर दी है। साथ में हम डाल रहे हैं हरा धनिया और इन सबको हम अच्छे से मिक्स कर लेंगे।
यहाँ पे आप देख सकते हैं इसका टेक्सचर कितना ज़्यादा बढ़िया आया है, कितनी यमी लग रही है, एकदम देखने से ही आपको लग रहा होगा बिल्कुल बाहर जैसी बनी है, एकदम जैसे हम शादियों में खाते हैं बिल्कुल वैसे ही बनी है। और टेस्ट तो इसका मैं आपको क्या ही बताऊँ, बहुत ही ज़्यादा टेस्टी होता है। आप खुद बना के देखिए तभी आप समझ पाएंगे। यहाँ पे मैं एक मिनट के लिए इसको और कुक कर ले रही हूँ और बस अब हम गैस की फ्लेम को ऑफ़ कर देंगे। हमारी बहुत ही लाजवाब और बहुत ही टेस्टी shahi matar paneer बन करके तैयार है। आप इसका टेक्सचर देख सकते हैं और पनीर जो है वो बिल्कुल सॉफ्ट है, बिल्कुल भी टफ नहीं हुआ है, एकदम सॉफ्ट पनीर है और टेक्सचर बिल्कुल बाहर जैसा है। तो इसे ज़रूर ट्राई करें और ट्राई करने के बाद अपना फीडबैक ज़रूर शेयर करें मेरे साथ। अगर रेसिपी पसंद आई है तो इसे लाइक ज़रूर करें और इसे ढेर सारा प्यार दें। मेरे चैनल पे अगर नए हैं, मुझे फ़र्स्ट टाइम सुन रहे हैं, मेरे वीडियोस आप फर्स्ट टाइम देख रहे हैं तो इसे सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूलें और बेल आइकन ज़रूर हिट करिएगा। उसके बाद ही आपको मेरे अपकमिंग वीडियोस के नोटिफिकेशंस रिसीव होंगे। चलिए फिर मिलते हैं नेक्स्ट रेसिपी में। Till then bye bye, take care.
You're stuck in a.